ओम सिरी गनिशाय नमदोस्तो एश्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 दिसंबर बुद्डुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मितधुन राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फायदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में करते हैं कि आपके लिए आज पॉज़िटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपके उच्च इस्तर के अधिकारी से संबंद बहतर होने से अच्छी पोजीशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती हैं अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती है यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्ष में मोड़ने के लिए आपके पास पूरी उर्जा और सेन सकती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचारों रूप से आज आपके सभी कार रहे आसानी से बनते चले जाएंगे जिससे आपकी आर्थिक इस्तितियां बहतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक ल आटने में भी आप दिल्चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्छा आपको सेयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविश्य के लिए योजन कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फायदेबंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब के दोस्तों आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परन्तु प्रियास करने से अच्छा लाब प् आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साथी साथ इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का को कोई कोट मुकदमा या प्रॉपर्टी से संबंदित कोई विवाद है तो जादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विपरीत दिसा में हो सकती हैं दोस्तों साथ इसाथ चिंता या तनाव से आप बचें इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लि अन्य केई महतपूर्ण चीजे के भूलनी की भी आज संबहवना बन सकती हैं दोस्तों बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कारने में जूटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्यता परिवार में कलह होने की संबहवना रहेगी अधिक परिश्रम से शाररि इन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परन्तु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्र कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद हैं तो उसे सुल जाने की कोशिस करें यदि नए रिलेशनसिप हैं तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैव पैसाइक गति विद्यों में परिसानिया आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी इस्तिती रहेगी कर छेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मानसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आपकर सकते हैं कोई अच्छी खुसकबरी आज प्राप्त हो सकती हैं विद्यार्तियों के लिए समय अच्छा है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जिहां दोस्तों आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर स होगा और आप परिवारिक संपत्ति प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तों बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दे जर्त बनी हुई रहेगी आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाही नहीं करनी आज आपको अपनी सहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाली रहेगे दोस्तो मद्ध्यान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वहाँ चलाते समय शावधानी बरते दोस्तो अपने भोजन सामग्री पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसने दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजा ना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इश्वनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद एक कांसे की थाली लें या दोस्तो एक कांसे की आपको थाली लेनी हैं उस थाली में आपको चंदन से ओम गंग गंपते नमहा लिख कर इसके बाद आप इस थाली में पांच बूंदी के लड़ू रखकर नजदीक के भगवान श्री गनेश जी के मंदिर में जाकर दान करें या दोस्तो ऐसा करने से आपके लिए बहुती शुवयोग बनते हैं और भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होते हैं और काशिरबाद आपको प्राप्त हूँ सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश श्री गनेश अवस्चर लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद